नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपसे चर्चा करूँगी 8 सितंबर 2018 का दैनिक राशिफल। आज का राशिफल क्या रहेगा, 12 राशियों की आज कैसा दिन गुजरेगा, आज आपको दिन में क्या मिलेगा, आज आप क्या कर पाएँगे, आइए हम इसकी चर्चा करें। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। मेष राशि वालों के लिए आज भी दिन थोड़ा ऐसा ही है कि उनको अपना रूटीन का काम ही करना रह, उत्तम रहेगा उनके लिए। आज वो हो सके तो यात्रा ना करें, यात्रा के लिए दिन सही नहीं है। हाँ, प्रेम प्रसंगों के लिए दिन बड़ा उत्तम बना हुआ है। हाँ, परिवार के स्तर पर थोड़ी सी अशांति की स्थिति रह सकती है, इसलिए हो सके तो परिवार के सदस्यों में थोड़ा मेल मिलाप रखिए और किसी भी बात से विवाद करने से बचें। जब हम बात करते हैं वृषभ राशि के लिए, तो वृषभ राशि के लिए भी ये हिदायत है कि आज के दिन में यात्रा ना करें, विशेषकर ऐसी जगह की यात्रा जहाँ पानी का जगह नज़दीक हो, पानी के निकट के स्थान यात्रा ना करें। आज आपका अपनी माँ या सास से किसी प्रकार का विवाद हो सकता है। नया काम करने के लिए आज का दिन उत्तम नहीं है। प्रेम प्रसंगों में कोई बाधा आ सकती है और जो विद्यार्थी हैं उनका आज पढ़ाई से जी उचाट, पढ़ाई में मन ना लगे, जी उचाट लगे, उनका ऐसा हो सकता है। हम बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों के लिए दोपहर का समय, दोपहर के बाद का समय बड़ा उत्तम होने जा रहा है। वो चाहें तो कोई यात्रा करें, यात्रा में उनको लाभ होगा। आज अच्छे लोगों से उनकी कनेक्टिविटी रहेगी, उस कनेक्शन से उन्हें लाभ होगा। काम में भी ओवरलैप की स्थिति बनी हुई है। आज मिथुन राशि वालों का पराक्रम ही उनका काम बनाएगा। प्रेम प्रसंगों के लिए भी आज का दिन उत्तम बना हुआ है। अब हम बात करते हैं कर्क राशि के लिए। कर्क राशि के लिए आज का दिन जो है नए सौदे के लिए तो उपयुक्त नहीं है। पैसे का लेन देन में विशेष रूप से सावधानी बरतनी पड़ेगी क्योंकि धनहानि हो सकती है। और इस बात का ध्यान रखना है कि परिवार में, कुटुंब में किसी बात पर जो है विवाद ना हो जाए। आज आप मन में थोड़ी सी चिंता महसूस करेंगे, थोड़ा सा रिलैक्स करिए, थोड़ा सा मनोरंजन करिए तो आपका दिन अच्छा बीतेगा। अब हम बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों का आज एक अच्छा खासा दिन है। आज आपकी किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से मुलाकात होगी जो आपका दिन बना देगी। दोपहर के बाद संभावना ज़्यादा बनी हुई है उस मुलाकात की। सौदे में आपके लिए लाभ के अवसर बन के आ रहे हैं। प्रेम प्रसंगों के लिए दिन उत्तम है। आज आप एक नवीन ऊर्जा का अनुभव करेंगे। अब हम बात करते हैं कन्या राशि के जातकों की। कन्या राशि का जो मन है दोपहर के बाद से काम में थोड़ा सा हटना शुरू होगा। हो सकता है किसी से आप बिना बात के उलझ जाएँ। कुछ खर्चों की स्थिति दिखाई दे रही है। खर्चे चाहे दवाई पे हो चाहे ट्रैवलिंग पे हो, ये खर्चे बनते दिखाई दे रहे हैं। आपको इस बात की सावधानी रखनी है कि अपने रिश्तेदारों से दूरी रखें, नहीं तो किसी भी बात पे विवाद होने की संभावना दिख रही है। अब हम बात करते हैं तुला राशि वालों की। तो तुला राशि वालों के दोपहर के बाद का समय अच्छा आ रहा है। आपका काम बनते दिख रहे हैं, लाभ का समय आ गया है। आप इस समय का फायदा उठाइए। आपको कोई रुका हुआ धन है वो मिल सकता है। आपकी कोई इच्छा है उसकी भी पूरी होने की संभावना आज के दिन बनी हुई है।
अब हम बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों के दोपहर के बाद से काम बनने शुरू हो जाएंगे, विशेषकर सरकार से जुड़े काम। आपके पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा। आपके पिता के लिए अच्छा समय है। विद्यार्थियों के लिए बड़ा उत्तम समय है। अगर आप कहीं की यात्रा करते हैं तो उस यात्रा से भी आपको पूरा लाभ मिलेगा। अब हम बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों का आज हो सकता है कि दोपहर बाद अचानक उनकी कहीं यात्रा हो जाए, पर उनके लिए यह सावधानी है कि मार्ग में सावधानी रखें, स्वास्थ्य का ध्यान रखें। परिवार के सदस्यों से किसी भी बात पर मतभेद हो सकता है। मुलाकात अगर आप करना चाहते हैं विशेष रूप से तो हो सकता है आपकी मुलाकात हो जाए। अगर आपका किसी का सूचना का इंतजार है कि आपको कोई लंबे समय से किसी सूचना का इंतजार है तो उसके मिलने की भी संभावना बनी हुई है। पर आप किसी नए काम को करने का विचार ना करें, पुराने कामों से ही आपको लाभ होगा। अब हम बात करते हैं मकर राशि के लिए। मकर राशि के लिए आज हिदायत है कि आज वो यात्रा ना करें, केवल रूटीन के काम करें और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। आज हो सकता है उनका मन थोड़ा शांत रहे, चित्त प्रसन्न रहे और वो थोड़ी नींद में भी कमी महसूस करें। रात को नींद उनकी उचट सकती है। अब हम बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों के लिए दिन ओवरऑल अच्छा बनते आ रहा है। दोपहर के बाद मन में सुख संतोष अनुभव करेंगे। यात्रा के लिए भी समय उत्तम है। प्रेम संबंधों के लिए समय उत्तम है। आप जीवन साथी के साथ एक अच्छा खासा समय व्यतीत करेंगे और व्यापार में भी लाभ की स्थिति है। आप चाहो तो कोई नया सौदा कर सकते हो और उसमें लाभ की पूरी संभावना है। अब हम बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों के पिछले दो तीन दिन अच्छे नहीं जा रहे थे, वो काफ़ी परेशानी महसूस कर रहे थे, कार्यस्थल पर भी, घर पे भी। अब आज का दिन उनके लिए बेटर आ रहा है, वो बेटर महसूस करेंगे, उनकी हेल्थ में भी सुधार होगा। कहीं से उनकी धन आने की संभावना है, अगर कोई धन उनका रुका हुआ है वो आ सकता है। किसी जैसे महत्वपूर्ण व्यक्ति से मुलाकात होनी थी वो मुलाकात हो सकती है। आज वो अपना काम भी मन लगा कर करेंगे। हो सकता है आज का दिन वो परिवार में आनंद पूर्वक अपना समय बिताएं। इस प्रकार ये मैंने आपको बताया बारह राशियों का क्या क्या राशिफल है। ओवरऑल हर राशि के लिए कुछ ना कुछ है। कुछ राशियों को सावधानी बरतनी है, कुछ राशियों के लिए बिल्कुल नया दिन निकल कर आ रहा है। दर्शकों, मेरी आपसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मैं जब भी अपना वीडियो अपलोड करूं तो मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक चले जाएं और आप मेरे वीडियो देख सकें। दर्शकों, आपका धन्यवाद जो बार-बार आपका मेरा सहयोग मिल रहा है और आप मेरे साथ जुड़ते जा रहे हैं, इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। इसके साथ ही दर्शकों, मैं अपना वीडियो समाप्त करती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया कृपया इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।